आज हम लोग ऑस्ट्रेलिया इंडिया काउंसिल प्रोजेक्ट के तहत जैविक खेती के बारे में क्या क्या उपयोगी खाद या तरल पदार्थ हैं उसके बारे में बताने जा रहा हूँ। और आज की तिथि में तरल पदार्थ के रूप में पंचगव्य जैविक खेती के लिए काफ़ी ही उपयोगी और महत्वपूर्ण है। और इसको बनाने का तरीका हम आज जो हमारे किसान बंधु हैं उनको मैं लर्निंग बाय डूइंग के तहत बताने जा रहा हूँ। और उसके लिए सारी सामग्री यहाँ मौजूद है। पंचगव्य की जब हम बात करते हैं तो पंचगव्य का मतलब होता है पांच गव्य, मतलब गव्य गाय के द्वारा जो पदार्थ हमके हमें मिलता है उसमें पांच तरह के पदार्थों का उपयोग करते हुए हम पंचगव्य बनाते हैं। उसमें पहला है गाय का गोबर, दूसरा है गाय का गौमूत्र, तीसरा है गाय का दही, चौथा है गाय का दूध और पांचवा है गाय का घी। तो इस तरह से पांच चीज़ों के माध्यम से आप अपने लिए भी पंचगव्य बना सकते हैं और अपने फसलों में इसका उपयोग कर सकते हैं। इसके द्वारा आप अपनी फसल की अच्छी पैदावार प्राप्त कर सकते हैं और खेतों में जो कीट नियंत्रण है या रोग नियंत्रण है उसके लिए भी इसका उपयोग कर सकते हैं और तरल खाद के रूप में इसका छिड़काव भी कर कर सकते हैं।